सुख्या ट्रेनों में चने बेचता था ए चना खालो चना आये, खटा मीटा चना आये, साब चना खाओगे क्या ऐसे ही सुख्या का घर चलता था, लेकिन उसका घर तो सेट के पास गिर्वी था एक दिन सुख्या, लास्ट ट्रेन में चने बेच कर घर गए और देखा वहाँ पहले से ही सेट उसका इंतजार कर रहे थे आईए आईए सुख्या जी, आईए, आप ही का इंतजार कर रहा था सेट, क्या बात है सेट, इतनी रात को मेरे घर पे आपका घर? ओहो हो, ये आपका घर है क्या? होगा, लेकिन कुछ ही दिनों में ये घर तो मेरा होने वाला है तूने मुझे आज इंतजार करवाया, बहुत बड़ा आदमी बन गया है तू चमा कर दीजिये सेट, मुझसे गलती हो गई आज पैसा लोटाने का आखरी दिन था न, मेरे पैसे कहा है, दे मेरे पैसे, निकल पैसो का इंतजाम नहीं हो पाया सेट तो फिर घर से निकल, चल, अभी निकल, चल अभी मैं बीवी बच्चल लेकर कहां जाओंगा सेट, थोड़ी तो दया कीजिये चल ठीक है, तुझे दो दिन की महलत और दी, दो दिन के अंदर मुझे पैसे नहीं मिले न, तो ये घर मेरा समझा धमकी देकर सेट चला गया, सुख्या घर के अंदर घुसा, वहाँ उसकी बीवी सरला और दो छोटी-छोटी बेटियां, चुन्नी और मुन्नी डर के मारे काप रही थी क्या हुआ, सेट ने क्या कहा, वो हमें घर से निकाल देंगे क्या अपनी दूसरी बेटी को जन्म देने के बाद सरला की तब्यत खराब हो गई थी, उसे अस्पताल में भरती करवाना पड़ा था, उसी वज़ा से सुख्या को सेट से पैसा उधार लेना पड़ा, उसके बदले सुख्या को उसका घर सेट के पास गिरवी रखना पड़ा, औ और उसके बाद वो अभी तक पैसा चुका नहीं पाया, ये सब सोचते सोचते पूरी रात सुख्या सो नहीं पाया, अगले दिन वो चना बेचने के लिए स्टेशन पर चला गया, और ट्रेन में चना बेचने लगा, लेकिन दो दिन में चना बेचकर उसे बहुत ज़ादा पैसे तो नहीं मिलने वाले थे, ट्रेन में चना बेचते हुए उसने देखा कि एक आदमी का बटवा उसकी जेब से थोड़ा सा निकला हुआ है, बटवे में पैसे बहुत हैं, वो देखकर सुख्या अपने आपको संभाल नहीं पाया, उसने बटवा चुरा लिया, लेकिन उस आदमी ने सुख्या को बहुत मारा और उसे स्टेशन मास्टर के पास ले गया, सर इस चना बेचने वाले ने मेरा बटवा चुराने की कोशिश की, आप कुछ कीजिए इसका, सुख्या, ये क्या सुन रहा हूँ, तुमने चौरी की, माफ कर दीजे साहब, मुझसे गलती हो गई, नहीं सुख्या, चौरी की माफी नहीं मिल सकती, सजा तो भगत नहीं होगी, आज के बाद तुम इस स्टेशन पर कुछ नहीं बेच सकोगे, उसे स्टेशन से निकाल दिया गया, अब उसके पास काम भी नहीं रहा, वो घर गया और सरला से सब कुछ बताया, उसकी दोनों बेटियां रोने लगी, बाबा, क्या हम इस घर में नहीं रह पाएंगे, क्या हमें भीक मागनी होगी, रो मत बेटी, माप कर दे मुझे, मैं बाप होकर भी कुछ नहीं कर पाया, अपनी दोनों बेटियों को सुला कर सुख्या और सरला सिसक सिसक कर रोने लगे, अग मर जाएंगे सेट हम मर जाएंगे सुखिया अपनी बीवियों और बच्चियों को लेकर वहाँ से चला गया बाबा अब हम कहां रहेंगे चल बेटी देखते हैं बाबा हमें घर तो मिल जाएगा ना घर मिलना तो मुश्किल है बेटी सुखिया उने लेकर स्टेशन के पास ही आ गया स्टेशन से थोड़ी ही दूर पट्री पर एक पुरानी ट्रेन की कुछ बोग्या खड़ी थे सुखिया ने वो देखा और कहा चल बेटी चलो सरला उस ट्रेन के पास चलते है लेकिन ट्रेन के अंदर घुसेंगे कैसे दर्वाजे तो बंद है सुखिया अपनी बीवियों और बेटीयों को लेकर ट्रेन की बोग्यों के पास चला गया सरला घर से कुछी चीज़े ला पाई थी उन चीज़ों में कुछ बोरे थे उन्होंने ट्रेन के नीचे पट्री पर बोरे बिचा दिये और वहीं पर बस गये चलो अच्छा है बारिश वारिश होगी तो हम भीगेंगे नहीं बेबस इंसान थोड़ी सी उमीद में ही जीता है लेकिन सुखिया के पास तो कोई उमीद ही नहीं थी फिर भी रहने की जगह तो मिल गई लेकिन वो अपने परिवार को क्या खिलाता ट्रेन के नीचे पट्री पर जगह तो मिल गई लेकिन मैं स्टेशन पर और चने नहीं बेच सकता स्टेशन पर जाने से ही मुझे मना कर दिया है कोई बात नहीं जी मैं दोनों बेटियों को लेकर भीक मांगूगी उसी से कैसे भी करके पेक तो चल जाएगा हाँ बाबा हम भीक मांग लेंगे भीक मांग कर पैसों का जुगार कर लेंगे सरला अपनी दोनों बेटियों को लेकर सच में स्टेशन पर भीक मांगने लगी और सुख्या इधर उधर कुछ काम पाने की कोशिश करने लगा ऐसे ही ट्रेन के नीचे उनका दिन बीटने लगा लेकिन सुख्या को कहीं पर भी काम नहीं मिला हर जगा ये रट गया था कि सुख्या बटवा चोर है इसलिए कोई भी सुख्या पर भरोसा नहीं करना चाहता था ऐसे ही एक दिन वो पट्री पर बैठा हुआ था और उसकी आँखों से आंसु टपक रहे थे उधर उसकी बीवी और बेटियां भीक मांग रही थी तब ही स्टेशन पर सेट अपनी मा को लेकर आया और सरला को भीक मांगते हुए देख कर कहा अच्छा हुआ तुम लोग इसी के लायक हो ये लो दो रुपए सेट अपनी मा से बहुत प्यार करता था सेट की मां बिमार थी इसलिए सेट उने लेकर शेहर के अस्पताल में जा रहे थे इसलिए वो स्टेशन पर आये थे लेकिन अचानक से उनकी मां का पैर फिसर दिया और वो पट्री पर गिर पड़े और उसी पट्री पर एक ट्रेन आ रहे थी सेट भी खुद पट्री पर उतरने से डर रहे थे ट्रेन बहुत पास आ गई थी सभी ने आँग बंद करने लेकिन तभी सुख्या दोड़ते हुए आया और सेट की मां को पकड़ कर प्लेट फॉर्म पर उठा दिया सुख्या का नसीब अच्छा था कि उसका सिर्फ दाहिना पैर ही तूटा वो जान से नहीं मरा और ही देख कर सेट की आँखों में आसु आ गए उन्होंने अपने पैसों से सुख्या का ट्रीक्मेंट करवाया और उसे घर भी वापस दे दिया साथ में उसे जमीन जैदाद और अपनी कंपनी में काम भी दे दिया इस तरह सुख्या की जिंदगी बदल गई इसलिए कहते हैं कि बुराई को सिर्फ अच्छाई ही मिटा सकती है भीखो और उसकी पत्मी मम्ता का एक छोटा बेटा था भीखो और मम्ता सडको पर सामान बेच कर गुजारा करते थे और वहीं फुटपाद पर एक छोटी सी जुगी में रहकर गुजारा कर रहे थे मम्ता दुबारा गर्वती थी इसलिए वो जुगी के आसपास ही रुखने वाले वाहन के लोगों को सामान बेचती थी एक दिन मम्ता पुल वाली लाल बत्ती काफी देर तक रहती है इस वजह से वहाँ भीड भी काफी रहती है मैं सोच रहा हूँ आज थोड़ी देर वहीं सामान बेच कर आ जाता हूँ इतनी भीड में ध्यान से जाना लाल बत्ती खत्म होते ही गाड़िया रफ्तार से दोड़ती है बीखु पुल के नीचे सामान बेचने चला जाता है ले लीजिये भाहिया ये खिलोना आपके बच्चे के लिए ये गुबारा ले लो भाहिया इतनी देर में लाल बत्ती का सिग्नल खत्म हो जाता है ले लो साहब आप दस रुपई दे दो बीखु दस रुपई लेकर जैसे ही गाड़ी वाले को गुड़िया पकड़ा कर फलटता है एक गाड़ी उसे धका मार देती है जैसे ही भीखु मीचे गिरता है एक और गाड़ी उसे कुचल देती है भीखु वहीं मर जाता है भीखु के साथ एक और व्यक्ती जो सामान बेशता था वो ये दुरघटना देख लेता है और मम्ता को बताता है नहीं ये नहीं हो सकता मैं किसके सहारे जीओंगी आप मुझे क्यों छोड़ गए सूरज के बापू बापू आप कहां चले गए गोलो बापू मम्ता सूरज के हाथ से भीखु का अंतिम संसकार करती है भीखु के देहांत के बाद मम्ता बिलकुल अखीली हो गई थी एक दिन, मम्ता बेटे सूरज और गोध की बच्ची को लेकर दिन भर सडको पर गुबारे बेश देखी, एक दिन, सूरज तू यहीं सोनी के पास रहना, आज धूप और गर्मी जादा है, इसलिए तुम दोनों यहीं रहना, मैं कुछ गुबारे और पैन बेश कर सोनी के ल आप खरीद लोगी तो मैं बच्चों के लिए कुछ खानी को ले जाओंगी, मम्ता बड़ी मुश्किल से कुछ गुबारे बेच पाती है और थोड़ा दूद और रूटी बच्चों के लिए खरीद कर लाती है, तब ही एक महिला मम्ता के पास आती है, मम्ता कल हमें यह जु उन्हों बच्चों को लेकर कहां जाओंगी, अपने बच्चों के रहने के लिए मुझ गरीब का घर कहां से लाओंगी, मम्ता अपने बच्चों को लेकर एक दुकान के बाहर बैट जाती है, तब ही सामने एक आटो रिक्षा पलच जाता है और एक महिला आटो रिक्षा से गिर जाती है। इनके घर से जो भी सदस्य हैं उन्हें आप बुला लीजिए। तुमने मुझे उठाया था और आटो में बिठाया। तुम्हारा बहुत-बहुत शुक्रिया बेटी जो तुम मुझे यहां ले आई। मा जी आपकी रीड की हड़ी में फ्रेक्चर हुआ है। इसलिए आपको घर ले जाने के लिए अम्बुलेंस की विवस्था करनी होगी। बेटी मेरे पती अपने बिजनेस के काम से दूसरे शहर गए हुए है। मेरी एक सहायता करो। एम्बुलेंस में मेरे घर तक पहुँचने में मेरी मदद कर दो। डॉक्टर, मैं बिल अकाउंट से भर दूँगी। आप एक एम्बुलेंस की विवस्था करा दीजे। मा जी, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिये। मैं आपके साथ ही चलूँगी। मम्ता राजरानी को एम्बुलेंस में घर तक लेकर आती है। राजरानी को उस वक्त एक सहारी की बहुत जरुरत थी, जो मम्ता के रूप में उन्हें मिला था। घर पहुँचकर राजरानी अपने पती महेंद्रनाद को फोन पर सारी बात बताती है। मम्ता, मैंने अपनी पती को फोन कर दिया है। वो कल सुबह ही वापस आ रहे हैं। क्या तुम कल सुबह तक मेरे पास रह सकती हो। मम्ता, राजरानी की बातों को सुनकर रोने लगती है। क्या हुआ मम्ता, तुम अचानक रोने क्यों लगी। कोई सबरदस्ती नहीं है बेटी, तुम अगर नहीं रुखना चाहती, तो कोई बात नहीं। और फिर, तुमने इतना कुछ किया है, मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात है। मम्ता, राजरानी को अपने रोने का असली कारण बताती है, और अपनी जिंदगी की सारी आपबीती सुनाती है, जिसे सुनकर राजरानी की आँखों में आँसु आ जाते हैं। आप ही बताए माजी, अब मैं क्या करूँ, अपने इन छोटे बच्चों को लेकर कहा जाओ। और सोनी के लिए थोड़ा दूद भी गर्म करती है। अगले दिन जब महेंद्रनात वापस आता है तो उसे सारी बात पता चलती है। वो भी ममता का धन्यवाद करते हैं। ममता बेटी, तुमने राजरानी के लिए इतना सब कुछ किया, उसका मैं हमेशा शुक्र गुजार रहूँगा। धीरे धीरे राजरानी की तव्यत में सुधार होने लगता है। ममता राजरानी की बहुत सेवा करती थी। एक महीने बाद राजरानी बिलकुर ठीक हो जाती है। मा जी, अब आप ठीक हो गई है तो अब मुझे भी चलना चाहिए। मुझे भी आपके पास रहते इतने दिन हो गए। आपसे इतना प्यार पाकर मैं धने हो गए। आपने मेरे बच्चों को इतना प्यार दिया, इतना दुलार दिया, इसके लिए में सदैव आपकी आभार पर सूरज और सूनी को देख कर हमारे मन में नाना नानी वाला प्यार उमड़ पड़ा तुमने राजरानी की मा जैसे सेवा की है बेटा हम अपनी बेटी को बेसहारा नहीं भटकने देंगे ममता की आँखे आंसों से भर आती है बे सहरा को सहरा मिल जाता है ममता राजरानी के गले लग जाती है उस दिन के बाद से ममता महेंदरनात के कारोबार में उसका हाथ बटाने लगी और उसने दोनों बच्चों को पढ़ा लिखा कर बच्चों के सपने पूरे किये